कहानी शुरू करने से पहले अगर आपने हमारी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ही किया तो सब्सक्राइब पर लिजे और भले कंद बाद दिजे अगर ये वीडियो पसंद आये तो लाइक का बटन दवाना ना हो ले इस फिल्म को शुरुवात होती है विक्टोरिया के आव मिल गया तो विक्टोरिया को थ्रोन से उतार दिया जाएगा विक्टोरिया का बच्पन रहायसी तरीके से बीता पर उस पर धेर सारी बंदिशे थी ना वो ठीक से खापी सकती थी ना ही अपने एक्छा से कहीं बाहर निकल सकती थी हर वक्त उसके आस पास एक सर्विंट रह विलियम के नजर इस थ्रोन के जायदाद पर लगी रहती है वह विक्टोरिया पर एक्स्टा नजर रखते हैं उसकी हर अक्टिविटी को नोटिस करते रहते हैं दूसरी साइड विक्टोरिया के मदर है जो कि डचेस ऑफ केंट है और साथ में उनका असिस्टेंट है जॉन कॉ कॉन्रोय भी विक्टोरिया को फोर्स करता रहता है इन पेपर्स पर साइन करने के लिए इन पेपर्स के मताबिक जब विक्टोरिया माइनरोटी एस को पार कर जाएगी तब यह थ्रोन वो कॉन्रोय को और अपनी मदर को देदेगी इसके साथ है विक्टोरिया की अंका लगता है पर अंकल लेपट का आइडिया है कि Victoria और आलबर क शादी से यह British ठ्रोन भी उनके अंडर में आ जाएगा एलवट विक्टोरिया के पैलेस में आता है उसके साथ प्रिंस अंस्ट भी आया है पहले तो विक्टोरिया ने अलबर्ट को रिजेक कर दिया वो जानती है कि अंकल लेपर्ड ने अलबर्ट को भेजा है उसे इंप्रेस करने के लिए और वैसे विक्टोरिया अपने कजन के साथ रोमैंस नहीं करना चाहती अलबर्ट विक्टोरिया से चुम्बन क्रिया करने की एकसा जायर करता है Victoria इससे इंकार कर देती है Albert इसके बाद यहां से चला जाता है पर Victoria उसे लिखती रहती है Albert भी उसके खतों का जवाब दिता रहता है कोई समय बाद Victoria का बहुत हड़े है इसका reception रखा गया है Windsor Castle में King यह एकसा जायर करता है कि वो Victoria करिये close रहना चाता है यहां वो कहता है कि Victoria को पसंद करता है Victoria के मदर भी यहां मौजूद है King Victoria के मदर की यहां काफी insult करता है उन्हें वैश्या कहकर बुलाता है King Victoria के income को भी बढ़ाने का हुक्म देता है ये सब करके वो Victoria को impress करना चाता है पर Conroy इन सब को reject कर देता है वो Victoria के सामने ही Victoria के मदर को छती पहुचाता है इस तरह Conroy और Victoria के बीच दुश्मनी और भी बढ़ गई है हर बार Victoria Conroy के दिये papers sign करने से इंकार कर दीती है King इसके बाद Lord Melbourne को भीचता है Victoria की केर करने के लिए Victoria ने Melbourne को accept कर लिया है अपना सेक्रेटरी रखने के लिए Melbourne भी Victoria को Ladies in Waiting में शामिल कर लेता है Ladies in Waiting 19th Century में राजा के बाद सबसे बड़ा पोस्ट माना जाता था ये उन लोगों को मिलता है जो की फैमिली से जुड़े होते थे और राजा के साथ पोलिटिकली एल्लाइंड होते थे इसके कुछ समय बाद ही King William की Death हो गई अब चुकी कोई भी उतरादिकारी नहीं है विक्टोरिया ने इस राजी को अपने अंडर में ले लिया है अब वो यहां की Queen है Queen बनने के बाद उसने यहां पे घुशना किये कि अब से वो किसी की हुकूमत बरदाश नहीं करेगी वो अब सोतंत्र है अब उसने अपनी मदर को भी नेगलेट करते हुए उनसे दूरिया बना लिया है और तो और उसने Conroy को अपने आस पास की एरिया से दूर खदेड दिय है जब पहली बार उसे अपने काउंसिल के सामने बोलना था उसने अनाउंस किया कि अब से वो यहां की जनता के लिए सब कुछ करेगी अपने राज और राज के लोगों के लिए वो खुद को डिवोट कर दीगी इन सब के बाद विक्टोरिया अपने राज के बकिंगम पै बैद वेवर में काम करना चाहते हैं आपनए आइडिया ल्हाग दिता रहता है विक्टोरिया को यह पसंद आते हैं इन सब में विक्टोरिया इलवर्ट के किस कारने की रेक्वेस को accept कर लीती है दोनों यहां आपस में चुम्बन कंई करते आया करते हैं और फिर दोनों यह साथ में धुआधार संभोग करते हैं Victoria को Albert का साथ अच्छा लगता है वो उसे committed relationship चाती है पर Albert यहां से चला जाता है कुछ समय के बाद यहां Prime Minister की position मिली है Sir Robert को Robert ladies in waiting में कुछ बदलाव चाता है वो अपनी party के लोगों को इसमें replace करना चाता है ताकि Victoria की power को कम किया सकते Victoria इन सब से इनकार कर देती है Robert भी इससे खवाओ कर नई government form करने से मना कर देता है इन सब की वज़े से Melbourne को फिर से Prime Minister बना दिया गया है इस घटना के बाद से Victoria की popularity अब गिरती जा रही है उसके विरोत में आवाजे उठने लगी है सब का ये कहना है कि Victoria ही इस पुरे राज पर हुकूमत चलाना चाती है Albert अभी भी Victoria को अपने ख़त लिखता रहता है Victoria भी उसे जवाब भीजती रहती है इस तरह दोनों अभी भी एक दूसरे से जुड़े है Victoria एलबर्ट को आनी के रिक्वेस्ट करती है Albert उसकी रिक्वेस्ट पर यहां आता हुए है Victoria उसे शादी के रिक्वेस्ट करती है इस बार एलबर्ट ने उसका ये ओफर कबूल कर लिया है दोनों की शादी बड़े शान तरीके से की जा रही है लिमिटेड लोगों को बलाए गया है इस तरह इनका हनीमून भी कुछ ही दिनों तक चल सकता है Victoria को वापस अपने पैलेस जाना है पर एलबर्ट विक्टोरिया से कहता है कि हमें इतने बच्चे पैदा करने होंगे कि वो सारे यूरोप पर राज करेंगे Victoria कहती है कि Albert का सपना जरूर पूरा होगा अब धीरे धीरे Albert ने भी डिविक्टोरिया की हल्प करनी शुरू कर दी है Albert को अपनी पावरलेस होने का एहसास होता है वो देखता है कि Conroy को बेवज़ा फंडिंग की जाती है वो Conroy की फंडिंग को रोक दीता है और तो और उसने Lord Melbourne को भी अपने वाइफ के आज पास जाने से मना कर दिया Albert को लगता है कि उसे तो कोई भी पावर नहीं मिली Albert Victoria के Ladies in Waiting में कुछ लोगों को बदल दीता है इस बात पर Victoria से उसका जगड़ा हुआ Albert कहता है कि वो यहाँ से जा रहा है Victoria भी बड़ी जिद्धी है वो कहते है कि तुम यहाँ से जा रहे हो तो मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगी दोनों जब साथ में निकलते हैं कि तभी Victoria को मारने के लिए उस पर अटेक होता है Albert इस से भाप लेता है Victoria को बचाने के लिए वो खुद को आगे कर लिता है Victoria तो बच गई पर Albert बुरी तरह जख्मी हो गया बाद में इलाज के बाद Albert बच गया Victoria कहते है कि Albert से वो बहुत प्यार करती है Albert कहता है कि अगर ज़रूद पड़ी तो आगे भी Victoria के लिए अपनी जान दे देगा कोई समय के बाद Victoria ने एक बच्चे को जनु दिया इससे खुश अगर Victoria के मदर भी अब Victoria से जगड़ा समाप्त करना चाती है फिल्म के अंत में हमें बताया यादा है कि Victoria और Albert के 9 बच्चे हुए जिन्होंने यूरोप के अलग-अलग देशों पर राज किया फोटीटू की एज में अलबर्ट मर गया और यह फिल्म समाप्त हो जाती है